नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट में स्नातक का वेटेज 10% किया, पैटर्न नहीं बदला। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर रीट की, रीट गाइड दो पारियों में ऑफलाइन मोड में एग्जाम, बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों का कोटा खत्म नहीं किया जाएगा, मई में जारी हो सकता है रिजल्ट। जी हां दोस्तों, 25 अप्रैल को होगी रीट की परीक्षा, जिले में 10,000 से ज़्यादा अभ्यर्थी करेंगे तैयारी। ये चित्तौड़गढ़ भास्कर की न्यूज़ है दोस्तों। राज्य सरकार ने बहुप्रतीक्षित रीट के 25 अप्रैल को कराने का ऐलान किया है। इसे लेकर अभ्यर्थी तैयारियों में जुटे हुए हैं। माना जा रहा है कि रीट की विज्ञप्ति इसी महीने के अंत तक जारी हो सकती है, यानी आज जो है दोस्तों विज्ञप्ति जारी हो सकती है, नहीं तो हो सकता है कल जारी हो जाए, यानी इसी सप्ताह में कहा हुआ है। जिले में रीट की तैयारी के लिए 10,000 से अधिक अभ्यर्थी जुटे हुए हैं। दूसरी ओर एक्सपर्ट्स मानते हैं कि यदि रीट एग्जाम तय समय 25 अप्रैल को आयोजित हो जाती है तो 15 से 20 दिन में ही इसका रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप सारे सवालों के जवाब दी यहाँ पर दिए हुए हैं। रीट की विज्ञप्ति कब तक जारी होगी? रीट 25 अप्रैल को प्रस्तावित है। एग्जाम को लेकर विज्ञप्ति इसी महीने के अंत तक जारी कर दी जाएगी। फॉर्म भरने के लिए 2 महीने का वक्त दिया जा सकता है। रीट एग्जाम में क्या ऑनलाइन या ऑफलाइन होगी? तो ऑफलाइन होगी दोस्तों, दो पारियों में हो सकती है क्योंकि ज़्यादा स्टूडेंट यहाँ पर हैं, 11 लाख 12 लाख के आसपास है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये आज की पूरी की पूरी न्यूज़ है। और एक तरफ जो है दोस्तों बीएसटीसी और बीएड विवाद भी चल रहा है दोस्तों अभी तक, ठीक है दोस्तों, तो संशय बना हुआ है। आपको क्या लगता है कि दोस्तों 25 अप्रैल को एग्जाम होगा या नहीं होगा? क्या बीएसटीसी बीएड का विवाद जो है वो जल्दी खत्म हो जाएगा? क्या बीएसटीसी फर्स्ट लेवल वालों का ही है केवल, या बीएड वालों को भी शामिल करना चाहिए? आप अपना मत जरूर दे दोस्तों। और ये आज की रीट की Latest News थी। तो दोस्तों कैसी लगी न्यूज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.